हेलो फ्रेंड्स, मैं आरती Adi monu kitchen से आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं फिर आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी और नई रेसिपी लेकर आई हूँ। नवरात्रि के त्यौहार चल रहे हैं और उस टाइम पे हम नए नए नाश्ते बनाते हैं फरियाली। तो उस टाइम पे आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी हलवे की रेसिपी, जिसे आप नवरात्रि के व्रत में बना के खा सकते हैं। बनाना बहुत आसान है और बहुत जल्दी ये हलवा बनकर तैयार हो जाता है। रेसिपी को ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी Aloo Ka Halwa.
Aloo Ka Halwa बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये 500 ग्राम आलू, जिन्हें बॉईल कर लिया और बॉईल करके इनका छिलका निकाल के रख लिया है। और हलवा बनाने के लिए आपको आलूओं को बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना, सिर्फ एक सीटी लगा के ही बॉईल करेंगे। मैंने ली है एक प्लेट, उसके ऊपर लिया है मैंने ये ग्रेटर। आलूओं को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और अगर आप चाहें तो मैश करके भी ले सकते हैं। सभी आलूओं को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। तो अब हम इसका हलवा बनाएंगे। हलवा बनाने के लिए मैंने लिया है 2 बड़े चम्मच देसी घी, 10 काजू और 10 बादाम लिए हैं जिन्हें रफली चॉप कर लिया है। 2 चम्मच मैंने लिया है ग्रेट किया हुआ नारियल और 150 ग्राम मैंने ली है शक्कर। 500 ग्राम आलू के साथ में हमें 150 ग्राम शक्कर लेनी है। शक्कर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हलवा बनाने के लिए हम डालेंगे कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच देसी घी। और ये हलवा बनाने के लिए आपको देसी घी का ही यूज़ करना है, क्योंकि यह हलवा हम व्रत के लिए बना रहे हैं। घी को मेल्ट होने देंगे। घी हमारा मेल्ट हो चुका है, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ काजू और बादाम। इन्हें हल्का रोस्ट करेंगे। आप चाहें तो बिना रोस्ट करे भी डाल सकते हैं। 1 मिनट हो गया है, तो अब हम काजू बादाम को निकाल लेंगे। काजू बादाम को हमने निकाल लिया है, तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये जो मैंने ग्रेट करके आलू तैयार करे हैं। और लगातार चलाते हुए आलूओं को हमें भूनना है। लगातार चलाएंगे और गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। आलूओं को भूनते समय 7 से 8 मिनट तक लगातार हमें घी के साथ में आलूओं को भूनना है। और इस हलवे को बनाने में बहुत ज़्यादा घी का यूज़ भी नहीं होता है, बहुत कम घी में ये हलवा बनकर तैयार हो जाता है। तो इस रेसिपी को एक बार आप ट्राई ज़रूर करें। 8 मिनट हो चुका है, लगातार हमने इसे अच्छे से चलाते हुए भून लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे शक्कर। 150 ग्राम मैंने शक्कर ली है। अगर कटोरी से मेजरमेंट करें तो आधी कटोरी शक्कर है। शक्कर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा मीठा खाना आपको पसंद हो। लगातार इसे चलाएंगे और शक्कर डाल के लगातार हमें तब तक चलाना है जब तक कि शक्कर हमारी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए हलवे में।
और शक्कर डालने के बाद गैस का फ्लेम हम 2 से 3 मिनट के लिए हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे लगातार चलाना है आपको, वरना हलवा आपका नीचे से कढ़ाई में लगने लगेगा। शक्कर हमारी मेल्ट होना शुरू हो गई है, तब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 चम्मच और देसी घी। अच्छे से चलाएंगे और एकदम कढ़ाई के तले तक हमें चलाना है चम्मच को, जिससे कि कढ़ाई में हमारा हलवा नीचे लगे ना। घी डाल के भी हलवे में अच्छे से हमने चला लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच इलायची पाउडर, जिससे कि हमारे हलवे का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। 2 चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ ग्रेट किया हुआ नारियल। ये एकदम ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ ये रोस्ट किए हुए काजू और बादाम। सभी चीज़ों को अच्छे से हलवे के साथ में मिक्स कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के कोई भी डाल सकते हैं जो आप खाते हो। 1 से 2 मिनट तक लगातार हलवे को हम चलाएंगे। ये देखिए हलवा हमारा एकदम कढ़ाई में से अलग होने लगा है, पेन को छोड़ने लगा है हलवा हमारा। बहुत ही स्वादिष्ट और एकदम टेस्टी हमारा Aloo Ka Halwa एकदम तैयार है। तो अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और अपने हलवे को सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे।
आलू का हमारा बहुत ही स्वादिष्ट और एकदम टेस्टी नवरात्रि स्पेशल हलवा बनकर तैयार हो गया है। जैसा कि आपको पता ही है नवरात्रि के व्रत चल रहे हैं और उस टाइम पे हमें 9 दिन के व्रत में अलग अलग तरीके का नाश्ता खाने का मन होता है, तो उस टाइम पे आप ही बनाएं Aloo Ka Halwa. बहुत ही स्वादिष्ट और एकदम दानेदार हलवा है, जिसे बनाना तो आसान है और खाने में भी हलवा बहुत स्वादिष्ट लगता है। बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। रेसिपी को ट्राई करें, रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you friends.